हमारे वाले गाउ की जन संख्या 12,000 है मगर हमारे गाउ में साइबर कैफे नहीं है मुझे इसके लिए जेजुरी जाना पड़ता है जेजुरी जाने के लिए बस ज्यादा ना होने के करण अगर साइबर कैफे जाना हो तो कभी कभी पूरा दिन निकल जाता है मुझे साइबर कैफे में जाने के लिए 20 रुपए टिकेट के लिए लगता है और इंटरनेट में हर गंटे का 30 रुपए चार्जेस लेते है साइबर कैफे में जादा तर लड़के लोग रहते है कोई अपने ओपिस के काम करता है तो कोई मोबाइल में गाने बरना या गेम खिलने का काम करता है जासते कुंते हो गटतली मानस साइबर कैफे महाँ यहते है साधरन ता पंचुश्थे जिस अनि तही काई करता है, सारा-सरी आले आवर मझे ओपिसली काम करता है अपिसली काम हास्ता फ्लस पासली मेल पाथवाची काम हास्ता इंटरनेट चो नॉलेज, मुझे कोटा नोकर आए, आइवेलिबिटी, जॉब साथी, सरकरी नोकरें साथी, कैसरी माती सर्चिंग साथी बरे सिजन है था माईलांची संख्या किती है सते सरा सरी? सरा सरी रोच्चा कश्ट मरच्चा मावेज़ा दर ले तर एक 15-20 टक्के महिलेंची संख्यास्ति में मुझे लगता है साइबर कैफे एक अच्छा साधन है जो कम पैसे में लोगों के काम कर जाता है ग्रामिन भाग में बहुत से लोगों के घर में कॉम्पीटर नहीं होता तो वो साइबर कैफे में जाके सीखते है और यूज़ करते है साइबर कैफे में बिजली का बहुत प्रॉब्लम है अगर बिजली नहीं हुई तो बिजली आने तक 2-3 गंटे रुकना पड़ता है इंटरनेट की भी रेंज हमेशे चली जाती है कभी कभी पूरा दिन रेंज आती ही नहीं इससे सब लोगों को बहुत परिशानी होती है